अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ Raziyasultana, Shaikh's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैंने एक मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई है जिसका नाम है Maggie+Pasta Maggista. तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे बनाते हैं ये रेसिपी। मैंने इसमें थोड़ा सा चीज़ ऐड किया है, लेकिन आप बगैर चीज़ के भी बना सकते हो। तो लेट्स स्टार्ट द रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है पास्ता मसाला, जो फाइव रुपीज़ में आपको अवेलेबल मिलेगा सब जगह, और ये मैगी मसाला है जो पैकेट के साथ ही आता है। और मैंने यहाँ एक मैगी लिया है, एक मैगी का क्यूब लिया है और थोड़े से पास्ता लिए हैं। और मैंने यहाँ लिया है वेजिटेबल्स में अनियन एक मुट्ठी, और एक मुट्ठी मैंने कैप्सिकम लिया है, एक मुट्ठी मैंने कैरेट लिया है। आप देख सकते हो तीनों इक्वल पार्ट्स में मैंने रखे हैं, आपको समझने के लिए मैंने इक्वल ही रखा है। आप चाहे तो ये वेजिटेबल्स को नहीं भी ले सकते हो, आप सिर्फ अनियन और टोमेटो का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने एक पतीला लिया है, पहले पहले हमको गैस में लेना है पतीला और इसमें हमें ऐड कर देना है वाटर। मैंने यहाँ दो ग्लास वाटर ऐड किया है। और अब इसमें मैं ऐड, अब मैं फ्लेम को ऑन कर दूँगी और इसमें मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा ऑयल। ऑयल आप ऐड भी कर सकते हो, नहीं भी ऐड कर सकते हो। ऑयल ऐड करने से पास्ता मैगी जो है चिपकेंगे नहीं। और मैंने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है। अब इसमें बॉयल आ रहा है, आप देख सकते हो दो मिनट के बाद ये बॉयल आ जाता है पानी में। तो अब क्या कर देंगे हम, हमारा मैगी भी ऐड कर देंगे और पास्ता भी ऐड कर देंगे। आप चाहे तो मैगी को तोड़ भी सकते हो, लेकिन मैं अक्खी मैगी खाने वाली लवर हूँ, इसलिए मैंने तोड़ा नहीं। आप चाहे तो तोड़ भी सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था तो मेरे मैगी बहुत जल्दी बॉईल हो रहा था, तो इसलिए मैंने मैगी को बीच में से मतलब स्पून की मदद से मैंने इसे फैला लिया है। और हमें ना इसे सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही कुक कर लेना है। आप देख सकते हो सिर्फ फिफ्टी परसेंट मैंने इसे कुक कर लिया है, क्योंकि और थोड़ा पानी लेकर लास्ट में हम इसे कुक कर लेंगे। अब मैं इसे फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर लिया है और छन्नी छन्नी में मैं इसे निकाल ले रही हूँ। और इसमें हम ऐड कर देंगे पानी, ठंडा पानी ऐड कर देंगे, जिससे जो हमारा पास्ता जो है फिर से ओवर कुक ना हो, इसलिए हमने उसमें ठंडा पानी ऐड कर दिया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। और अब हमारी कढ़ाई कढ़ाई की बारी है, तो कढ़ाई मैंने ले लिया है, आप देख सकते हो। अब हम फ्लेम को ऑन कर लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे ऑयल टू टेबलस्पून। और हम ना ऑयल को अच्छे से पहले गरम कर लेंगे। एक मिनट के लिए मैंने ऑयल को गरम कर लिया था। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी अनियन। अनियन ऐड करके ना मैं इसे थोड़े से सौटे बना लूँगी, सौटे कर लूँगी बस पाँच से छः सेकंड के लिए, क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म था। आ, मैंने इसे हाई फ्लेम पे रखा था इसलिए।
पाँच से छः सेकेंड हो चुका है, अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ग्रीन पीस। मैंने ये फ्रोज़न वाले ग्रीन पीस लिए हैं, आप चाहे तो ऐसे भी ले सकते हो। हम क्या करते हैं मतलब विंटर सीज़न में ग्रीन पीस आता है, इसलिए हम मेरी मम्मी क्या करती है, इसे बहुत सारे ग्रीन पीस लेकर के घर में छील लेती है और फ्रीज़र में फ्रीज़र में रख देती है। सब वेजिटेबल्स मैंने ऐड कर लिया है, अब इसे हमें अच्छे से कुक कर लेना है। बस मैंने इसे चम्मच की मदद से हिलाते हिलाते कुक कर लिया है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से कुक हो चुका है, मतलब बहुत नरम नरम हो चुका है वेजिटेबल्स हमारे। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे मसाले। मसाले की बारी है तो सबसे पहले मैंने ऐड किया है red chilli powder half tablespoon और इसमें मैंने ऐड कर दिया है बस थोड़ा सा एकदम वन फोर्थ टी स्पून आप बोल सकते हो हल्दी। और इसमें मैंने ऐड किया है जीरा पाउडर हाफ टेबल स्पून और इसमें मैं ऐड कर दूँगी मैगी मसाला जो हमने आपको पहले ही दिखा दिया था, जो मैगी के पैकेट में आया था ना वो वाला ही मैंने मैगी मसाला ऐड कर दिया है इसमें। और बस मैंने इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया था, वो वीडियो मैंने बनाया था लेकिन वीडियो नहीं बना, मुझे पता नहीं क्यों। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ पास्ता सॉस, जो पिज़्ज़ा सॉस भी कह सकते हैं आप लोग। आप ऐड भी कर सकते हो, नहीं भी ऐड कर सकते हो। मैंने घर में जितना मसाला मुझे मिला मैंने उसमें सब कुछ ऐड कर दिया था, तो आप ऐड भी कर सकते हो, नहीं भी ऐड कर सकते हो। मैंने इसे टू टेबल स्पून ऐड किया है लेकिन। और अच्छे से हम इसे चम्मच की मदद से हिलाते रहेंगे। और इसमें मैं ऐड कर दूँगी वन कप वाटर। अब वाटर को ऐड कर दिया है हमने, क्योंकि मसाला हमारा अच्छे से कुक हो जाए और मसाला हमारा ना जले, इसलिए हमने वाटर ऐड कर दिया है। हम ढक लेंगे। आ, सब मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं, दो से तीन मिनट हो चुका था। तो आप देख सकते हो मसाले अच्छे कुक हो रहे हैं, मतलब बॉयल आ रहा है, तो इसका मतलब अच्छे से कुक हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी पास्ता और मैगी, Magggista दोनों ऐड कर देंगे हम इसमें। अब सब मसाले इसको हम Magggista के साथ मिक्स कर लेंगे। मसाला मुझे थोड़ा कम लग रहा था, मैंने इसलिए फिर भी मसाला इसमें ऐड किया है लास्ट में। आप देख सकते हो वीडियो में। प्लीज़ मेरा वीडियो पूरा देखिए, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए मेरा Magggista का रेसिपी। और इसमें मैं थोड़ा सा डार्क सोया सॉस ऐड कर रही हूँ। अगर आप ऐसे वाले सोया सॉस ऐड कर रहे हो तो वन टेबल स्पून ऐड कीजिए। मैंने डार्क सोया सॉस ऐड किया है तो थोड़ा कम ऐड किया है। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ अब पास्ता वाला मसाला। पास्ता वाला मसाले में बहुत ज़्यादा नमक रहता है तो आप नमक कम ऐड कीजिए। और मैंने इसमें ऐड किया है टोमेटो केचप, तो वन टेबल स्पून मैंने टोमेटो केचप का लिया है। अब सब इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
Maggista ऑलमोस्ट रेडी है। फिर भी मैं इसमें थोड़ा सा और थोड़े सॉसेज ऐड कर रही हूँ तो इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा मेयोनीज़। ये ऑप्शनल है, आप ऐड भी कर सकते हो, नहीं भी ऐड कर सकते हो। अब अब फ्लेम को ऑफ़ भी कर सकते हो, लेकिन मैंने फिर भी थोड़ा ज़्यादा मसाला ऐड किया है। मैंने घर में जितने मसाले से सब ऐड कर कर कुक करना ट्राई किया था। तो अच्छा बना था, मस्त बना था, माशाल्लाह, इतना टेस्ट में अच्छा था। मैंने खाया है, लेकिन अभी तो मैं वीडियो को मर्ज कर रही हूँ तो मैं आपको बता रही हूँ, माशाल्लाह बहुत अच्छा बना था। अब फिर से इसे कुक करने की बारी है, क्योंकि मैंने इसे फिफ्टी परसेंट ही कुक किया था पहले तो अब फिर से फिफ्टी परसेंट कुक कर लेंगे इसे हम। तो मैंने इसे थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। अब इसमें मैं ऐड चीज़ कर ऐड कर रही हूँ। आप ये ऐड भी कर सकते हो, ऑप्शनल है। मुझे चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने चीज़ ऐड किया है इसमें। चीज़ को मैंने ग्रेड नहीं किया है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा बोर हो रहा था दोस्तों तो इसलिए मैंने चीज़ को ऐसे ही चाकू की मदद से कट करके ऐड कर रही हूँ। अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। मैंने इसे ढक के कुक कर लिया था दो मिनट के लिए। फ्लेम को मैंने अब ऑफ़ कर लिया है। तैयार हो चुका है। अब मैं इसकी सर्विंग कर लूँगी। बस मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। आपको कैसा लगा मेरा रेसिपी प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास वाले बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक।